नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। रंगों का त्योहार होली नजदीक है। होली के मौके पर लोगों ने घर जाने की तैयारी भी कर ली है। रेल और हवाई जहाज की टिकटें फुल हो चुकी हैं। जिन्हें टिकट नहीं मिल पाई वो सड़क के रास्ते से अपने अपने घर होली मनाने जाएंगे। इस बीच यूपी की योगी सरकार ने इस बार होली पर प्रदेशवासियों को खास तोहफा दिया है। सरकार ने ऐलान किया है कि त्योहारों पर 36 घंटे तक एक मिनट की भी बिजली कटौती नहीं होगी, यानी कि प्रदेश के हर कोने में अनवरत बिजली सप्लाई जारी रहेगी। घोषणा में कहा गया है कि पूरे प्रदेश में 7 मार्च से 9 मार्च तक निर्बाध बिजली आपूर्ति होगी। सीएम योगी के निर्देश पर यूपी पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि यूपीपीसीएल के चेयरमैन एम देवराज ने बिजली कटौती न करने को लेकर निर्देश भी जारी कर दिया है। इसमें कहा गया है कि होलिका दहन के दिन यानी कि 7 मार्च से होली के अगले दिन यानी कि 9 मार्च तक पूरे प्रदेश में एक मिनट की भी बिजली कटौती नहीं की जाएगी। अगर किसी क्षेत्र में बिजली कटौती होती है तो इसकी शिकायत भी कॉरपोरेशन के पोर्टल और टोल फ्री नंबर 1912 पर की जा सकती है। उन्होंने कहा कि पूरे प्रदेश में इस 3 दिनों की अवधि में सबको बगैर कटे बिजली मिले, इसके लिए डिस्कॉम के अधिकारियों को साफ निर्देश जारी किया गया है। सभी प्रबंध निदेशकों को निर्देशित किया गया है कि वो अपने डिस्कॉम में कटौती मुफ्त निर्बाध विद्युत आपूर्ति सुनिश्चित किए जाने के लिए जरूरी कार्रवाई सुनिश्चित कर लें। ये भी निर्देशित किया गया है कि 1912 टोल फ्री नंबर पर आपूर्ति संबंधित प्राप्त सूचनाओं पर तत्काल कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। देवराज ने कहा कि होली के महत्वपूर्ण पर्व के अवसर पर सुचारू रूप से विद्युत आपूर्ति के प्रकरण में किसी प्रकार की शिथिलता न बरती जाए। सभी वितरण अधिकारी अपने अपने दायित्वों का निर्वहन करें। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।